कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई की इंटेडेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागी ठ्री जियां अगर आप भी टाइगर श्रोफ के फैंस इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को मूवी में कौन कौन से श्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमिकाओं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस मूवी ने किदरी कमाई की दी और इस मूवी की लागत किंदी दी और इस मूवी में किस प्र प्रस्पूल जानकारे आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नहीं कर सके तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रनी चीजों को देखने को मिलेगा बागित्री यह एहमद खान द्वारा निर् प्रमित और फोक्स इस्टार इस्टीडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधिहात में एक स्विकल्स हैं वागी 3 में टाइकर स्रॉप रितेस देशमुक और सरदा कपूर हैं यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक हैं वही मैं आपक स्विकल्स की ब्रॉप कर दो कि एक एर होश्टेस्ट की भूमी का निभा रही है सबसे पर मैं आपको बता दूए कि इसमें तीन लीड डॉल में आपको दिखेंगे रितेस देशमुक टैगर श्रॉप और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको जो है वो 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्टन हुई थी वहें मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की फर्मक फोटोगराफी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्च 2020 को सभी स सिनेमा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप चिक जिन नई और इंस्पारि यू की वीडियो में दोस्तों कमाले करने यहएं उसका नाम हें जी त्यरी आप जाप कर से दोस्तों के साथ के दोस्तों के साथ येच्व क्योंकि क्यों आप ubiqui में कौन कौन से श्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमिकाओं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस मूवी ने कितरी कमाई की दी और इस मूवी की लागत किंदी दी और इस मूवी में किस प्रकार से आपक को मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाग कर सके तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको दिखने वाला है वह बहत्रनी सीजों को देखने को मिलेगा बागित्री यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडिसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह बागी 2016 और बागी टू 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स है बागी ट्री में टाइगर स्रोफ रितेश देखमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दू हूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिका निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दू कि इसमें तीन लीडोल में आपको दिखेंगे रितेश देश्मुक टैगर श्रोफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्ट 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसम सिनेमा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मूवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मूवी है तो आप अगर इस मूवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप चिक जिन नई और इंस्पारि इंटेंडेंग और रीव्ईउ की वीडियो में दोस्तों आज कि इस उसी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम ऑगि 3 जी हां अगर आप बिट तैर शरोफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर गोई-दोस्तों के इस व लोग इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस मूवी ने किदरे कमाई की दी और इस मूवी की लागत की दी और इस मूवी में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा complete जरूर देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नहीं कर सके तो दोस्तो सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रन चीजों को देखने को मिलेगा बागी 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्षन ड्राम फिल्म है जो कि साजीद नाडीयाडवाला द्वारा नाडीयाडवालां ग्रेड़न इंडर्टेंश्न के तहट निरमित और फॉक्स्स इस्ट इस्टईडियो द्वारा वित्रत की गई यह बागी 2016 और बागी 2 2018 का अधिहात में एक स्विकल्स हैं। बागी 3 में टाइगर स्रोफ, रितेश, देशमुक और सरदा कपूर हैं। ये 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है। वहीं मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमी का निभा रही है। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसमें तीन लिडू डोल में आपको दिखेंगे रितेश, देशमुक, टैगर श्रोफ और सरदा कपूर। फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्ट 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा-खासा क्लेक्टन हुई थी। वहीं मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की परवक फोटोग्रापी 12 सितंबर 2019 को मुंबगय में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्ट 2020 को सभी स्रेणा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी। तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत थी कमाल धमाल मुवी हैं तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से किसी नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब त करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप इस gucken देंगे श्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूवी काउं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस मूवी ने कितरी कमाई की दी और इस मूवी की लागत किंदी दी और इस मूवी में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा कमप्लेट जरूर देखेगा उससे फेले वीडियो को लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब आपको मिल सके और आप जीबन में कुछ बहत्रन और कुछ नयग कर सके तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रिड सीजों को देखने को मिलेगा बागी 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइकर स्रॉप रितेश देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिक निभा रही है सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसमें तीन डॉल में आपको दिखेंगे रितेश देश्मुक टैगर्श्रोफ और शरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह शे मार्श दो हजार वीज को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्शन हुई थी वह मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की परवक फोटोग्रापी 19 सितंबर सौरी 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्ट 2020 को सभी सिनेमा गरों में यह रिलीज कर दी ग दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियू चैनल की और एक नई इंटेटेनिंग और रीविई की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर दीजेगा क्योंकि इस वीडियो में आपको बताएंगे बागित्री मूवी के पूरी डिडिल्स के बारे में मागित्री मूवी में कौन-कौन से स्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इस मूवी को पसंद कर तो रहे हैं इस सो किसमी ने कितले कमाई की दी और मुवी की लागत विचीं दी और मुवी स्विक्लकार से आपको किन करेख़ाय गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस एक बर सपूरा कंपलेट जरूर देखेंसे पहले विडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाग कर सके तो दोस्तो सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रनी चीजों को देखने को मिलेगा बागी 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइकर स्रॉफ रितेश देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिक निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीड डॉल में आपको दिखेंगे रितेश देशमुक टैगर श्रॉफ और शरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह शे मार्च दो हजार वीस को यह रिलीज की सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्टन हुई थी वह मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की परवक फोटोग्राफी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबवय में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्ट 2020 को सभी सिनेमा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियू चैनल की और एक नई इंटेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर करकी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजियेगा क्योंकि इस वीडियो में आपको बताएंगे वागित्री मुवी के पूरी इडिल्स के बारे में मुवी में कौन-कौन से इस्टार काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूवी काओं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मुवी को पसंद कर रहे हैं इस मुवी ने कितरी कमाई की दी और इस मुवी की लागत किंदी दी और इस मुवी में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया किया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फॉक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स हैं वागी 3 में टाइकर स्रॉप रितेस देशमुक और सरदा कपूर हैं यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेस्ट की भूमिक का निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन रिलीज डोल में आपको दिखेंगे रितेस देशमुक टैगर श्रॉप और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सि प्रेक्शन हुई थी वह मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की परवक फोटोग्रापी 19 सितंबर सॉरी 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वह 6 मार्च 2020 को सभी स्रेना गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आ सब्सक्राइब कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंटेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सस्क्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर दीजेगा क्योंकि इस वीडियो में आपको बताएंगे बागित्री मुवी के पूरी डिडिल्स के बारे में मागित्री क्कुन से स्टार कास्ड ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपने भूमी काउं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस tämä Plays पसंद कर रहे हैं इस मुवी की ने किद्री कमाई की दी मुवी में था है चैनल को इस सब्सक्राइब और फå उसी सब्सक्राइब और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाग कर सकें तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रनी चीजों को देखने को मिलेगा बागी 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टीडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधियाथ में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइकर स्रोफ रितेश देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वह मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिका निवा रही है सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीड डोल में आपको दिखेंगे रितेश, देशमुक, टैगर्श्रोफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्च 2020 को ये रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा-खासा क्लेक्टन हुई थी वहीं मैं आपको बता दूँ कि ये फिल्म की फर्मक फोटोग्रापी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगय में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्च 2020 को सभी सिनेमा गरों में ये रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों ये थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से किसी नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियू चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श मागित्री मूवी के पूरी डिडिल्स के बारे में मागित्री मूवी में कौन-कोन से इस्टार कास journals ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इस में अपनी ईएंगरण को निवाया है लोग इस परएकिक से पिसंदा कर रहे हैं इस यह मूवी को मुझा प्या सब्सक्राइब आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाग कर सके तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस मूवी में आपको दिखने वाला है वह बहत्रनी सीजों को देखने को मिलेगा बागित्री यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टीडियो द्वारा वित्रित की गई यह बागी 2016 और बागी टू 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स है बागी ट्री में टाइगर स्रॉफ रितेश देखमुक और सर्दा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सर्दा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेस्ट की भूमिका निभा रही है फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह 6 मार्ट 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा-खासा क्लेक्शन हुई थी वह मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की परवक फोटोग्रापी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्ट 2020 को सभी सिर्णा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आपसे की नई और inspiring entertaining video में तब-तक के लिए कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंटेडेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जी हाँ अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सस्क्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर दीजेगा क्योंकि इस विडियो में हम आपको बताएंगा बागी थ्री मूवी की पूरी डिड़्य पारे में मूवी में कौन-कौन से इसटार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भुमी काउं को निभाया है और किस तरीके से लोग इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस मूवी ने किदरी कमाई की दी और इस मूवी की लागत किंदी दी और इस मूवी में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तो विडियो को पूरा कम्पलेट जरूर देखेगा उससे फ़हले विडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नहीं कर सके तो दोस्तो सबसे पहले हमापको पता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निरमित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अध्याथ में एक स्विकल्स हैं वागी 3 में टाइकर स्रोफ रितेस देशमुक और सरदा कपूर हैं यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक हैं वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूम का निभा रही हैं सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीड डॉल में आपको दिखेंगे रितेस देशमुक टैगर श्रोफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेम गरों में और इसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्टन हुई थी वह मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की फर्मक फोटोग्राफी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबवे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्ट 2020 को सभी सिरेना गरों में सिनेमा गरों में यह रिलीज कर दी गई थ तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत थी कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से कि नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियू चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श मुवी के पूरी डिडिल्स के बारे में मुवी में कौन-कौन से स्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमी काउं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मुवी को पसंद कर रहे हैं इस मुवी ने कितरी कमाई की दी और इस मुवी की ला आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाक कर सके तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस मूवी में आपको दिखने वाला है वह बहत्रनी चीजों को देखने को मिलेगा बागित्री यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फॉक्स इस्टार इस्टीडियो द्वारा वित्रित की गई यह बागी 2016 और बागी टू 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स है बागी ट्री में टाइगर स्रॉफ रितेश देखमुक और सर्दा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सर्दा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिका निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन रिलीडोल में आपको दिखेंगे रितेश देश्मुक टैगर स्रॉफ और शर्दा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्शन हुई थी वहीं मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की परवक फोटोग्रापी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्च 2020 को सभी स्रेना गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से किसी नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का सुआगत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रिविई की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के इस वीडियो को इस वीडियो में आप को बताएंगे, वागि इतरी, मूवी के पूरी डिडिल्स君 कि आ हैं, किस परकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमी काओं को निभाया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा कम्प्लेट जरूर देखेगा तो से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब और बस्य कर लें आपके एसी ही नौलश्पूल जानकारे आपको मिल सके और आप जीवन खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधिहात में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइगर स्रॉफ रितेश देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर- फोस्टेश की भूमी का निभा रही है सबसे शक्त मैं आपको बता दूँ कि इसमें तीन लिट डॉल में आपको दिखेंगे रिटेश देश्मुक टैगर श्रॉफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे की इसमें तो मार्च 2020 को य 12 सितंबर 2019 को मुंबवे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्ट 2020 को सभी स्रेना गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाहते हैं तो आप करते हैं हमारे YouTube चैनल की और एक नई इंडेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सस्क्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर दीजेगा क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बागित्री मुवी के पूरी डिडिल्स के बारे में मागित्री मुवी में कौन-कौन से स्टार काश ने काम किया है किस प्र जरूर देखेगा विट्धियो को लाइक करकर चैनल को सraenk aid वश्य कर लें याइसी नौलजपुल जानकारें से और आम झीवन में कुछ भात्रिन और कुछ नियाद्यगे नहीं धर नीडियर इस मूवि में आपको दिखने वाला है वह भात्रिनी छींजों को देखने को मिलेगा बागे थरी यह एहमद खान द्वारा निरदेशित और एक एक्षन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेड़सन इंटेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स स्टार इस्ट्यू द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधियात में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइकर स्रॉप, रितेस देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि स्रदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमी का निवा रही है सबसmore फिल्म आपको बता दूँ कि इसमें तीन रिडरोल में आपको दिखेंगे रितेस, देशमुक, टैगर ठोफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्च 2020 को ये रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा-खासा क्लेक्शन हुई थी वहीं मैं आपको बता दूँ कि ये फिल्म की फर्मक फोटोग्रापी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्च 2020 को सभी सिर्णा गरों में ये रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों ये थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से किसी नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के अगर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियू चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रीविई की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सस्क्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर दीजेगा क्योंकि इस वीडियो में आपको बताएंगे बागित्री मुवी के पूरी डिडिल्स के बारे में बागित्री मुवी में कौन कौन से श्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमिकाओं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस मूवी ने किदरी कमाई की दी और इस मूवी की लागत किंदी दी और इस मूवी में किस प्रकार से आप आपको किन किरदारों को दिखाए गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा कम्पलेट जरूर देखेगा तो से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब और वस्ते कर लें आपके ऐसी ही नौलश्पू द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह बागी 2016 और बागी 2 2018 का है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सर्दाकपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमी का निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीड डोल में आपको दिखेंगे रितेश देश्मूग टैगर श्रोफ और शर्दाकपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्ट 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्सन हुई थी वहीं मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की फर्मक फोटोग्रापी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्ट 2020 को सभी सिरेना गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तो यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत थी कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप चिक जिन नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब त प्र頭 करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री यहां अगर आप भी टायकर शौरफ के friends हैं इस विडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा क्योंकि इस वीडियो में हमापको बताएंगे बागी थरी मूवी के पूरी डिडेल्स के बारे में मागी थरी मूवी में कौन-कौन से स्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमी काओं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस मूवी ने कितरी कमाई की दी और इस मूवी की लागत किंदिती और इस मूवी में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाये गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तो वीडियो को पूरा कंप्लेट जरूर देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और वस्ते कर लें आपके ऐसी ही नोलस्पूल जानकारे आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाक कर सके तो दोस्तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रनी चीजो को देखने को मिलेगा बागित 3 यह है एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा ग्रेडशन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टेडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधियाथ में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइकर स्रॉफ, रितेश, देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमी का निभा रही है सबसे फिल्म मैं आपको बता दूँ कि इसमें 3 लीडोल में आपको दिखेंगे रितियस देश्मूग टैगर श्रोफ और शरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह 6 मार्ट 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा-खासा क्लेक्शन हुई थी वहें मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की परवक फोटोग्रापी 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वही 6 मार्ट 2020 को सभी सिनेमा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तो यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत थी कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से किसी नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक क दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श स्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमिकाओं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मुवी को पसंद कर रहे हैं इस मुवी ने किदरी कमाई की दी और इस मुवी की लागत किंदी दी और इस मुवी में किस प्रकार से आपको किन दारों को दिखाए गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा कंप्लेट जरूर देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नह देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निरमित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह बागी 2016 और बागी 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल् ताइकर श्रोफ रितेश देखमुक और सरदाकपूर हैं यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रीमेक हैं वही मैं आपको बता दूँ कि सरदाकपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमी का निभा रही हैं जब से पहले मैं आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीड डोल में आपको दिखेंगे रितेश देश्मूग टैगर श्रोफ और शर्दा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह से मार्च दोहजार वीज को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा-खासा क्ल यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मूवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत थी कमाल धमाल मूवी है तो आप अगर इस मूवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आपसे कि नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिं दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मूवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो क को सेयर कर दीजेगा क्योंकि इस विडियो में हम आपको बताएंगे बागी थी मूवी के पूरी डीडेल्स के बारे में मागी 3 मूवी में कौन-कौन से स्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमी देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब और वस्ते कर लें आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाग कर सके तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको दिखने वाला है वह बहत्रनी छीजों को बागी 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फॉक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और बागी 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स हैं बागी 3 में टाइगर्स रॉफ रितेश देशमुक और सरदा कपूर हैं यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक हैं वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमी का अधा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह शे मार्ट 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा-खासा क्लेक्शन हुई थी वह मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की परवक फोटोग्रापी 19 सित जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से कि नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए कर दोस्तों आप सभी का सुआगत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रिविई की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर स्रॉफ के इस वीडियो को लायक कर चैनल को सेरी करको नियां और किस तरीके से लोग इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस मूवी ने कितरे कमाई की दी और इस मूवी में किस प्रकार से आपको किन करदारों को दिखाये गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस video में तो दोश्टू वीडियो को पूरा कम्प्लेट जरूर द तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रिड चीजों को देखने को मिलेगा बागित्री यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडि 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स है बागित्री में टाइगर स्रॉफ रितेश देखमुक और सर्दा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सर्दा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमी का निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीड डोल में आपको दिखेंगे रितेश देश्मुक टैगर श्रॉफ और सर्दा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्शन हुई थी वहीं मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की पर्मक फोटोग्रापी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्च 2020 को सभी सिरेना गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाहते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप चिक जिन नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए कर दोस्तों आप सभी का सुआगत करते हैं हमारे यूडियू चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रिविई की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मूवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सस्क्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को स वाया है और किस तरीके से लोग इस मुवी को पसंद कर रहे हैं इस मुवी ने कितरी कमाई की दी और इस मुवी की लागत कि दी और इस मुवी में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रिड सीजो को देखने को मिलेगा बागी 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइकर स्रॉप रितेश देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिक का निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लिड्रोल में आपको दिखेंगे रितेश देशमुक टैगर श्रॉफ और शरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सि आपको बता दूँ कि फिल्म की परवक फोटोग्रापी 19 सितंबर सॉरी 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वह 6 मार्च 2020 को सभी स्रेणा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धम मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मैं मिलता हूं आप से किसी नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रिव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जी Şu अगर आप भी टैगर श्रॉफ के फैंस हैं सप्रॉप कर दोस्तों के साथ Ce Brandon को सब्सक्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर दिजेगा इस मुवी ने कितरी कमाई की दी और इस मूवी की लागत दी और इस मुवी में किस प्रकार से आप को किन किरदारों को दिखाए गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीđडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा कमप्लेट जरूर देखेगा तो से पह में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रिर चीजों को देखने को मिलेगा बागित्री यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टेडियो द्वारा वित्रित की गई यह बागी 2016 और बागी 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स हैं बागी 3 में टाइगर्स रॉफ रितेश देखमुक और सर्दा कपूर हैं यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक हैं वही मैं आपको बता दूँ कि सर्दा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिका निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीडोल में आपको दिखेंगे रितेश देश्मुक टैगर्स रॉफ और सर्दा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्ट 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्शन हुई थी वह मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की पर्मक फोटोग्रापी 19 सितंबर सौरी 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्ट 2020 को सभी सिरेना गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप सब्सक्राइब कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंडेनिंग और रीवियू की व सब्सक्राइब करें इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस मुवी ने किदरे कमाई की दी और इस कि लागत के दिती और इस मुश् incluso के बारे में आपको बताने वाले इस विडियो में दोस्टों विडियो को पूरा कंपलेट जरूर देखेगा उससे पहले टो किरेंग के चैनल को सब्सक्राइब आपको को मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नहीं कर सकें तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको देखने वाला है वह बहत्रनी सीजों को देखने को मिलेगा बागित्री यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टीडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी टू 2018 का सर्धाकपूर है यह 2012 तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रीमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सर्धाकपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिका निभा रही है सबसे प्रिल्में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीड़ोल में आपको दिखेंगे रिते द में काफी अच्छा-खासा क्लेक्टन हुई थी वह मैं आपको बता दूं कि यह फिल्म की फर्मक फोटोग्रापी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्ट 2020 को सभी स्रेना गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से कजिन नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रिविई की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागी 3 जी हाँ अगर आप भी टाइगर इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर दीजेगा क्योंकि इस वीडियो में आपको बताएंगे बागी 3 मूवी के पूरी डिडिल्स के बारे में बागी 3 मूवी में कौन-कौन से श्टार काश ने काम किया किस अर्फ कार से लोगों ने इसमें अपनी क्र किरदार में आपको बताने हैं इस इस विडियो में तो दोस्तों वेडियो को पूरा लेट जरूर देखेगा तो यह स्ने पहले वेडियो को लाइक कर रकार के चेंछ नरब को और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाग कर सकें तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रन चीजों को देखने को मिलेगा बागी 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधियाद में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइगर स्रॉफ, रितेश देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वहिए मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेस्ट की भूमी का निभा रही है सबसे फिल्में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लिर्डोल में आपको दिखेंगे रितेश, देशमुक, टैगर स्रॉफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्ट 2020 को ये रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा-खासा क्लेक्सन हुई थी वहीं मैं आपको बता दूँ कि ये फिल्म की पर्मक फोटोग्रापी 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्ट 2020 को सभी सिर्णा गरों में ये रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तो ये थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप चिक जिन नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियू चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइ बागित्री मुवी के पूरी डिडिल्स के बारे में मागित्री मुवी में कौन-कौन से स्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमिकाओं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मुवी को पसंद कर रहे हैं इस मुवी ने कितरे कमाई की तो दोस्तों पूरा कंपलेट जरूर देखेगा उससे पहले विडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब और वस्ते कर लें आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाग कर सकें तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रनी सीजो को देखने को मिलेगा बागित्री यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के त निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टेडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधियाद में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइकर स्रॉप रितेश देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपक पूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिका निभा रही है सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसमें तीन लिड्रोल में आपको दिखेंगे रितेश देश्मुक टैगर्श्रोफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आप फिल्म जो है वह 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा का सा क्लेक्शन हुई थी वह मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की परवक फोटोग्रापी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वही 6 मार्च 2020 को सभी सिनेमा गर मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से किसी नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रिव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो क को शेयर कर दीजेगा क्योंकि इस विडियो में आपको बताएंगे वागई थरी मूवी के पूरी डिडिल्स के बारे में वागई थरी मूवी में कौन-कौन से श्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमी काओं को निवाया है और किस तरीके स लोग इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस मूवी ने कितरी कमाई की दी और इस मूवी की लागत की दी और इस मूवी में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूर दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रिड चीजों को देखने को मिलेगा बागित्री यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमे साथ में एक स्विकल्स हैं बागित्री में टाइकर स्रॉफ रितेश देखमुख और सर्दा कपूर हैं यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सर्दा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमी का निभा रही हैं सबसे पाइब आपको बता दूँ कि इसमें तीन आपको दिखेंगे रितेश देश्मूख टैगरश्रोफ और सर्दा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह शे मार्च दो हजार वीस को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसम मार्त 2020 को सभी स्रेना गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत थी कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप चिक जिन नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रीवियू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मूवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सस्क्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को स वाया है और किस तरीके से लोग इस मुवी को पसंद कर रहे हैं इस मुवी ने किदरी कमाई की दी और इस मुवी की लागत कि दी और इस मुवी में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दो दोस्तों सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रिड सीजों को देखने को मिलेगा बागी 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्सन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टीडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधिहात में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइगर स्रोफ रितेश देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिक निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लिड्रोल में आपको दिखेंगे रितेश देशमुक टैगर श्रोफ और शर्दा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिने तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मैं मिलता हूं आप से किसी नई और इंस्पारिंग इंडेटैनिक वीडियो में तब तक के लिए कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूड्यूब चैनल की और एक नई इंडेटैनिंग और रीवियू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागी 3 जियां अगर आप भी कोंने क्शार काश ने सबक्राइं कंता से किस प्रकार melonओं को निवाया है किस तरीके से लोग इस कमाई की दी मद इस मूबिय की ना जक्ट किन दी और इस मूबे में किस प्रकार में आपको तक रास सब आए और ना मुदार आपको दळाने साथ आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाक कर सके तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मुवी में आपको दिखने वाला है वह बहत्रनी चीजों को देखने को मिलेगा बागी 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइकर स्रॉप रितेश देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिक निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन रिलीज डोल में आपको दिखेंगे रितेश देशमुक टैगर श्रॉप और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह 6 मार्श 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिन मार्ट 2020 को सभी सिर्णा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मूवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मूवी है तो आप अगर इस मूवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से किसी नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए हैं उसका नाम है बागी 3 जियां अगर आप टाइगर श्रोप के फैंस हैं इस वीटियोग राएक करके दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर कररें विजय कुद यह सब Só e раз कर दिए का क्योंग skeptक्ष को आपकोolen के दी और इस movie की लागत दी और इस movie में इस किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी बारे में आपको बताने वाले हैं इस आपको इस वीडियो में दोस्तों वीडियो को पूरा कमप्लेट जरूर देखेगा उससे पहले में आपको जो दिखने वाला है वो अबहत्रिदी चीजों को देखने को मिलेगा बागी त्री यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स हैं बागी 3 में टाइगर्स रॉफ रितेश देखमुक और सर्दा कपूर हैं यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक हैं वही मैं आपको बता दूँ कि सर्दा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमी का निभा रही है सबसे पहले में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीड डोल में आपको दिखेंगे रितेश देश्मुक टैगर्स रोफ और सर्दा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्टन हुई थी वह मैं आपको बता दूँ कि फिल्म की फर्मक फोटोग्राफी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्च 2020 को सभी स्रेना गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिस फारिंग इंट्रेनींग वीडियो में तब-तक के लिए वी एक कर दोस्तों आप सभी का सुआगत करते हैं हमारे YouTube चैनल की और एक नईंडेनिंग और रीवियू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागी 3 जी हाँ अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेय इस कर रहे हैं इस मुवी ने कितने कमाई की दी апरसिज्द उठ्र प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन Avant अभी के बारे आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो रीडियो को पूरा कम्पलेट जुरूर देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और वस्य कर लेए कि आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाग कर सके तो दोस्तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रनी सीजों को देखने को मिलेगा बागी 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइकर स्रॉप रितेश देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिक निभा रही है सबसे पिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीड़ डॉल में आपको दिखेंगे रितेश देशमुक टैगर्श्रोफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह शे मार्च दो हजार वीस को यह रिलीज की मार्च दो हजार वीस को सभी स्रेणा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मूवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मूवी है तो आप अगर इस मूवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूड्यूब चैनल की और एक नई इंडेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मूवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जी हां अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फै मूवी में कौन-कौन से स्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने अपने भूंविकाओं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस movie ने किदरी कमाई की थी और इस movie की लागत किंदी थी और इस movie में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा complete जरूर देखेगा तो से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नहीं कर सके तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको दिखने वाला है वह बहत्रनी चीजों को देखने को मिलेगा बागित्री यह एहमद खान द्वारा नि निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टीडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधिहात में एक स्विकल्स हैं वागी 3 में टाइकर स्रॉप रितेश देशमुक और सरदा कपूर हैं यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वह मैं आपक पर फिल्म में एक एर होश्टेष्ट की भूमी का निभा रही है सबसे पहले में आपको बता दूग इसमें तीन लिडॉट रोल में आपको दिखेंगे रितेश देश्मूक टैगर श्रोफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें आपको फिल्म जो है वह 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्टन हुई थी वह मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की परवक फोटोगरापी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वही 6 मार्च 2020 को सभी सिनेमा गरों म यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से किसी नई और इंस्पारिंग में दोस्तों आज की मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बाग atravichadna अगर आप इस चानल को ससकराइब कर शेयर कर देल 1949 महीं कौन चे-श्टर काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें आपनी हमीए काउं को निभाया है और किस तरीक Dir के सब्CER Congressman ने ने लगवी को पसंद कर रहे हैं कितरी कमाई की दी मोवी की लागत प्रिक्री और से यह को दिखाये बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियों में तो दोस्तों वीडियों को पूरा जरूर देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाक कर सके तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस मूवी में आपको दिखने वाला है वह बहत्रन चीजों को देखने को म नाड याड वाला ग्रेडसन इंटेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टीडियो द्वारा वित्रित की गई यह बागी 2016 और बागी 2 2018 का अधियात में एक स्विकल्स है बागी 3 में टाइकर स्रॉफ रितेस देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल और सरदा कपूर फिल्म में एक एर छोष्टेश्ट की भूमी का निभा रही है सबसे पिल मैं आपको बता दू कि इसमें 10 लीड डौल में आपको दिखेंगे रुटिये से देश्मूँक टैगल श्रॉफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें आपको फि 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्त 2020 को सभी स्रेना गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तो यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से के जिन नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रीविई की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जी हाँ अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सस्क्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर दीजेगा यूче इस विडियो में हम आपको बताएंगगे बागी थ्री मूवी के पूरी डीडिल्स के बारे में मूवी में कौन-क़न से इस्टार कास ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमिकाओं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस मूवी ने किदरी कमाई की दी और इस मूवी की लागत की दी और इस मूवी में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तो वीडियो को पूरा कम्पलेट जरूर देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब और वस्य कर लें ताकि ऐसी ही नौलस्पूल जानकारे आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नहीं कर सके तो दोस्तो सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रन चीजों को देखने को मिलेगा बागे 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देसित और एक एक्सन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह बागी 2016 और बागी 2 2018 का अधियात में एक स्विकल्स है बागी 3 में टाइगर स्रोफ, रितेस, देखमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेस्ट की भूमी का निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीड डोल में आपको दिखेंगे रितेस, देखमुक, टैगर श्रोफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में 2020 को सभी सिनेमा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मूवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहती कमाल धमाल मूवी है तो आप अगर इस मूवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मैं मिलता हूँ आप से किसी नई और इं और ईंटेडैनिक और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इस मूवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जी हाँ अगर आप भी Tiger Shroff के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर दीजेगा क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बागी थरी मूवी के पूरी डिडिल्स के बारे में बागी थरी मूवी में कौन-कौन से स्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमी काओं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मूवी को प उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब और वस्य कर लें प्राकि ऐसी ही नौलज़्पूल जानकारे आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ भाइत्र नौर कुछ नयाक कर सके जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फॉक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधियात में एक स्विकल्स है बागी 3 में टाइगर स्रोफ, रितेस, देखमुक और सरदा कपूर हैं यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेस्ट की भूमिका निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन रिलीज डोल में आपको दिखेंगे रितेस, देखमुक, टैगर स्रोफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्च 2020 को ये रिलीज की गई थी सभी सिनेमा घरो में और इसमें काफी अच्छा-कासा क्लेक्टन हुई थी वहें मैं आपको बता दूँ कि ये फिल्म की परवख फोटोग्रापी 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्च 2020 को सभी सिनेमा घरो में ये रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तो ये थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत थी कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आपसे जिन नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक क दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श स्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमिकाओं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मुवी को पसंद कर रहे हैं इस मुवी ने किदरी कमाई की दी और इस मुवी की लागत किंदी दी और इस मुवी में किस प्रकार से आपको किन सब्सक्राइब को दिखाया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा कंप्लेट जरूर देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह बागी 2016 और बागी 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स हैं बाग 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वहीं मैं आपको बता दूँ कि सर्दाकपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमी का निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीड डॉल में आपको दिखेंगे रितेश देश्मूग टैगर्श्रोफ और शर्दाकपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों म हैं और इसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्सन हुई थी वहीं मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की फर्मक फोटोग्रापी 19 सितंबर सौरी 12 सितंबर 2019 को मुंबगय में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्च 2020 को सभी सिरेना गरों में सिनेमा गरों में यह रिलीज कर दी गई तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत थी कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आपसे कि नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियू चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श मुवी के पूरी डिडिल्स के बारे में माग इतरी मुवी में कौन-कौन से इस्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमी काउं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मुवी को पसंद कर रहे हैं इस मुवी ने कितरी कमाई की दी और इस मूबी की लागत किंदी ऑर इस मूवी में किस परकार से आपको किन खिरदारों को दिखा गया है इन सभी के बारे मैं आपको बताने बाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तो वीडियो को पूरा कमप्लेट ज्रूर देखेगा उसे फैले वीडियो को दिखने वाला है वह बहत्रिदी चीजों को देखने को मिलेगा बागे 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फॉक्स इ 2016 और बागे 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स है बागे 3 में टाइकर स्रॉप रितेश देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेस्ट की भूमिका निभा रह है सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीडोल में आपको दिखेंगे रितेश देशमुक टैगर श्रॉफ और शर्दा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आप फिल्म जो है वह शे मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में औ और इसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्शन हुई थी वह मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की परवख फोटोग्रापी 19 सितंबर सॉरी 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्ट 2020 को सभी स्रेना गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से इस नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रीविई की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सस्क्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर दीजेगा क्योंकि इस वीडियो में आपको बताएंगे बागित्री मुवी के पूरी डिडिल्स के बारे में मागित्री मुवी में क इस प्रिकार से आपको किन करदारों को दिखाए गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा कम्प्लेट जरूर देखेगा तो से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब और वस्य कर लें आपके ऐसी ही और एक एक्सन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टीडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइकर स्रोफ रितेस देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेस्ट की भूमी का लिखेंगे रितेस देशमुक टैगर श्रोफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमागरों में और इसमें काफी अच्छा-खाचा क्लेक्टन हुई थी वह मैं आपको बता दू कि यह फिल्म की परवक फोटोग्रापी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगय में शुरू ही थी और वही 6 मार्ट 2020 को सभी सिर्णागरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप चिक जिन नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रिव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जी हाँ अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर दीजेगा इस वीडियो में हम आपको बताएंगा बागी 3 मूवी के पूरी डिडिल्स के बारे में मूवी में कौन-कून थे स्टार काश ने क्या काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमी काओं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मुवी को पसंद कर रहे हैं इस मुवी ने कितरी कमाई की दी और इस मुवी की लागत किंदी दी और इस मुवी में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तो वीडियो को पूरा complete जरूर देखेगा उससे पहले वीडियो को like करके चैनल को subscribe आपको मिल सकें और आप जीवन में कुछ बहतरन और कुछ नयाग कर सकें तो दोस्तो सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहतरनी सीजो को देखने को मिलेगा बागी 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइकर स्रोफ रितेश देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेस्ट की भूमिका निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन रिलीज डोल में आपको दिखेंगे रितेश देशमुक टैगर श्रोफ और शरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्श 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिन तो दोस्तों यह थी मूवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मूवी है तो आप अगर इस मूवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूं आप से किसी नई और इंस्पारिंग इंडेटैनिंग वीडियो में तब तक के ल दिशाए इंडेटैनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मूवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भिं टाइगर शुरॉप के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैन लोग इस movie को पसंद कर रहे हैं इस movie ने किदरे कमाई की दी और इस movie की लागत किंदी दी और इस movie में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाये गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस video में तो दोस्तो वीडियो को पूरा complete जरूर देखेगा तो से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब और वस्य कर लें आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नहीं कर सके तो दोस्तो सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस movie में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रनी चीजों को देखने को मिलेगा बागित 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक action drama film है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडिसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह बागि 2016 और बागि 2 2018 का अधियाद में एक स्विकल्स है बागि 3 में टाइगर स्रॉफ रितेश देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिका निभा रही है सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसमें तीन लिर्डोल में आपको दिखेंगे रितेश देशमुक टैगर स्रॉफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्टन हुई थी वहीं मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की फर्मक फोटोगराफी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्च 2020 को सभी स्रेना गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत थी कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आपसे कि नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियू चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श मुवी के पूरी डिडिल्स के बारे में मुवी में कौन-कौन से स्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमी काउं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मुवी को पसंद कर रहे हैं इस मुवी ने कितरी कमाई की दी और इस मुवी की ला आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाक कर सके तो दोस्तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस मूवी में आपको दिखने वाला है वह बहत्रनी चीजों को देखने को मिलेगा बागी 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फॉक्स इस्टार इस्टीडियो द्वारा वित्रित की गई यह बागी 2016 औ दिहात में एक स्विकल्स है बागी 3 में टाइगर स्रॉफ रितेश देखमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिका निभा रही है सबसे पहले म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीडोल में आपको दिखेंगे रितेश देश्मुक टैगर श्रॉफ और शर्दा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफ 2020 को सभी सिनेमा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहती कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मैं मिलता हूँ आप से किसी नई और इं आपक नई इंटरेंग और रिविग्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागी थी जी हां अगर आप भी टाइगर श्रौ फ्रॉॉफ के फैंसे हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के सा चैनल को subscribe कर गे इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को share कर दीएगा क्योंकि इस वीडियो में आपको बताएंगे बागई 3 मूज़ी के पूरी details के बारे में बागई 3 कोंगां झाल को निवाया किस तरीके से लोग इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस मूवी ने घर कमाई की दी और इस पुर्डार यो भाड़े में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो पूरा कंप्लेट जरूर देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाग कर सके तो दोस्तो सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको दिखने वाला है वह बहत्रन चीजो यह एकुट द्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला आएंड पर ग्रेडान इंटेंड्मेंट के तहत सब्सेंद फोक्स इस्टार इस्टेडियो दवारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधियात में एक स्विकल्स हैं वागी 3 में टाइकर स्रॉप, रितेस देशमुक और सरदा कपूर हैं यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक हैं वही मैं आपको बता दूँ क कि सरदा कपूर फिल्म में एक Air Hostess की भूमिका निभा रही है सबसे पहले में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लिडोल में आपको दिखेंगे रितेस देशमुक टैगर्श्रोफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें आपको फिल्म जो है वह शे मार्च 2020 को ये रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा-खासा क्लेक्शन हुई थी वहें मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की परवख फोटोग्रापी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहें 6 मार्ट 2020 को सभी सिनेमा गरों में ये रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों ये थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत थी कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से कसी नई और inspiring entertaining वीडियो में तब तक के लिए तो दोस्तों आप सभी का सुआगत करते हैं हमारे YouTube चैनल की और एक नई entertaining और review की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागी 3 जी हाँ अगर आप भी Tiger Shroff के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सस्क्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर दीजेगा क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बागी 3 मूवी के पूरी डिडियल्स के बारे में मूवी में कौन-कौन से श्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमिकाओं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस movie ने किदरे कमाई की दी और इस movie की लागत किंदी दी और इस movie में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा complete जरूर देखेगा तो से पहले वीडियो को like करके चैनल को subscribe और वस्ते कर लें आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाग कर सके तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस movie में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रनी चीजों को देखने को मिलेगा बागित्री यह एहमद खान द्वारा नि निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो दोवारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधियात में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइकर स्रॉफ रितेश देशमुक और सरदा कपूर हैं यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वह मैं आपको बता दूँ कि सर्दा कपूर फिल्म में a our hostess की भूमी का निभार ही है सबसे बिल्मने आपको बता दूक 10s आँए अपको पादिध स्रिम इसमें और इसमें का फ्रकत है य्था उखिका क्लेक्टन हुई थी वह मैं आपको बता दूँ M फिल्म की परिमक फोटोग्रापी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबई में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्त 2020 को सभी स्रेणा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तो यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत थी कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप चिक जिन नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक क सभी का सुआगत करते हैं हमारे यूडियू चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रीविईू के वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागी 3 जिया अगर आप भी टाइगर श्रॉप के फैंस हैं इस वोटियो, लायक करके दोस्तों के साथ चैनल को सस्क्राइब करके इस दोस्तों के साथ, इस वीडियो को सेयर कर दिजेगा, क्योंकि है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बागी थरी मुवी के पूरी डिडिल्स के बारे में बागी थरी मुवी में कौन-कौन से स्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमी काउं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मुवी को पसंद कर रहे हैं इस मुवी ने किदरे कमाई की दी और इस मुवी की लागत किंदी दी और इस मुवी में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा कमप्लेट जरूर देखेगा उसे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब और बस्ते कर लें आगे ऐसी ही नौलश्पुल जानकारे आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्र नौर कुछ नयाग कर सके तो दोस्तो सबसे पह वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधियात में एक स्विकल्स हैं वागी 3 में टाइकर्स रॉप रितेश देशमुक और सरदा कपू यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वहीं मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिका निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लिडॉल में आपको दिखेंगे रितेश देश्मुक इसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्शन हुई थी वहीं मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की परवख फोटोग्रापी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्ट 2020 को सभी स्रेना गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागी 3 जी हाँ अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सस्क्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर क कर दिजेगा क्योंकि इस वीडियो में आपको बताएंगे बागी थ्री मूवी के पूरी डिडिल्स के बारे में मागी थ्री मूवी में कौन-कौन से इस्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूमिकाओं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस मूवी ने किदरी कमाई की दी और इस मूवी की लागत किंदी दी और इस मूवी में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूर इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रिडी चीजों को देखने को मिलेगा. निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो दोवारा वित्रित की गई. यह बागी 2016 और बागी 2, 2018 का अधियात में एक स्विकल्स है. बागी 3 में टाइकर स्रॉफ, रितेस देशमुक और सरदा कपूर हैं. यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है. वही मैं आ पर रही है. सबसे फिल में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीडोल में आपको दिखेंगे रितेस, देशमुक, टैगर श्रॉफ और सरदा कपूर. फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गर ही थी और वहीं 6 मार्च 2020 को सभी सिनेमा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मूवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मूवी है तो आप अगर इस मूवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आ अब सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियू चैनल की और एक नई इंडेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मूवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर दीजेगा क्योंकि इस वीडियो में आपको बताएंगे बागित्री मूवी के पूरी डिडिल्स के बारे में मागित्री मूवी में कौन-कौन से और किस तरीके से लोग इस मुवी को पसंद कर रहे हैं इस मुवी ने कितरे कमाई की दी मुवी की लागत Remote sore और इस मुवी में किस परकार से आपको किन किरदारों को दिखाये गया है इन सभी के बारे में आपको बतानी वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा कंप्लेट जरूर देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब और वस्य कर लें आपके इसी ही नौलचपुल जानकारें आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ भैतरन और कुछ न जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टेडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधियात में एक स्विकल्स हैं बागी 3 में टाइगर श्रॉफ रितेस देखमुक और सरदा कपूर हैं यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिका निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीडोल में आपको दिखेंगे रितेस देखमुक टैगर श्रॉफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इस सिनेमा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मूवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मूवी है तो आप अगर इस मूवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप से किसी नई और इंटेटेइनिंग वीडियो में तब तक के लिए उसका नाम है बागी 3 जी हाँ अगर आप भी Tiger Shroff के fans हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर दीजेगा तो कि इस विडियो में आपको बताएंगे बागी 3 मूवी के पूरी डिडिल्स के बारे में मागी 3 मूवी में कौन कौन से स्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इसमें अपनी भूभी काऊं को निवाया है और किस तरीके से लोग इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस मूवी ने किदरी कमाई की दी और इस मूवी की लागत किंदी दी और इस मूवी में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तो विडियो को पूरा कंपलेट जरूर देखेगा उससे फहले विडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब और वस्य कर लें आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाख कर सके तो दोस्तो सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निरमित और फोक्स इस्टार इस्टेडियो द्वारा वित्रित की गई यह बागी 2016 और बागी 2 2018 का अधियात में एक स्विकल्स हैं बागी 3 में टाइकर स्रोफ रितेस देशमुक और सर सर्दाकपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिका निभा रही है सबसे पर मैं आपको बता दूए इसमें तीन लीड़ डोल में आपको दिखेंगे रितेस देशमुक टैगर श्रोफ और सर्दाकपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्टन हुई थी वहें मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की परमक फोटोग्रापी 19 सितंबर 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वहीं 6 मार्च 2020 को सभी स सिनेमा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाहते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप चिक जिन नई और इंस्पार Q की विडियो में दोस्तों आज की इस वीटियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागी त्री जी अल्हां अगर आप पर टायकर श्रमस के अगर ठाज्ड्म यहूं था रूपल P को पसंद कर रहे हैं इस movie ने कितरे कमाई की दी और इस movie की लागत कि दी और इस movie में किस प्रकार से आपको किन करदारों को दिखाए गया है इन सबी के बारे में आपको बताने बाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा complete जरूर देखेगा तो से पहले वीड में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रिड चीजों को देखने को मिलेगा बागित 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइकर स्रॉप रितेश देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिक निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लिड्रोल में आपको दिखेंगे रितेश देश्मुक टैगर्श्रोफ और शरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह 6 मार्च 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिन तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूं आप से किसी नई और इंस्पारिंग इंडेटैनिंग वीडियो में तब तक के ल हैं ईनटेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दो सटों आज चीस वीडियो में हम इस मुवी बारे में बात करने वाले हैं मैं तो आप को बताएंगे बागे थी मूवी पूरी डिडेल्स के बारे में माँत्रही मूवी में कौन कोन से स्टार काश में काम किया है किस प्रकार से लोगों-ने इस में अपनी निवाया है और किस तरीके से लोग इस movie को पसंद कर रहे हैं इस movie ने किदरी कमाई की दी और इस movie की लागत किनदी दी और इस movie में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा complete जरूर देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब और बस्ते कर लें आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाग कर सके तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस मूवी में आपको दिखने वाला है वह बहत्रन चीज द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फॉक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधियात में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइकर स्रॉफ रितेस देशमुक और सरदा कपूर है य वह मैं आपको बता दूं कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेस्ट की भूमिका निभा रही है सबसे अब को बता दू कि इसमें तीन लिडुड डॉल में आपको दिखेंगे रितेस देशमुक टैगरश्रोप और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह मार्ट 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में और इसमें काफी अच्छा-खासा क्लेक्शन हुई थी वह मैं आपको बता दूं कि यह फिल्म की परवक फोटोग्रापी 19 सितंबर सौरी 12 सितंबर 2019 को मुंबवय में शुरू ही थी और व मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाहते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप चिक जिन नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रीविई की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मूवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ चैनल को सस्क्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को स वाया है और किस तरीके से लोग इस मुवी को पसंद कर रहे हैं इस मुवी ने किदरी कमाई की दी और इस मुवी की लागत कि दी और इस मुवी में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया किया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा कंप्लेट जरूर देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब और वस्ते कर लें आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाग कर सके तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रनी सीजो को देखने को मिलेगा बागी 3 यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह वागी 2016 और वागी 2 2018 का अधियाद में एक स्विकल्स है वागी 3 में टाइकर स्रोफ रितेश देशमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वही मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेश्ट की भूमिक निभा रही है सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीडुरोल में आपको दिखेंगे रितेश देशमुक टैगर श्रोफ और शरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह शे मार्स दो हजार वीस को यह रिलीज की और वहीं 6 मार्स दो हजार वीस को सभी स्रेणा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मैं मिल YouTube चैनल की और एक नई इंटेनिंग और रीव्यू की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जियां अगर आप भी टाइगर श्रॉफ के फैंस हैं इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ आप चैनल को सब्सक्राइब करके इस दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर दिजिएगा ये इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बागित्री मूवी के पूरी डिटेल्स के बारे में मुवी में कौन-कौन से श्टार काश ने काम किया है किस प्रकार से लोगों ने इस इस मूवी को पसंद कर रहे हैं इस मूवी ने कितरी कमाई की दी और इस मूवी की लागत किन्दी दी और इस मूवी में किस प्रकार से आपको किन किरदारों को दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा क को पता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रिण सीजों को देखने को मिलेगा बागित्री यह एहमद खान द्वारा निर्देशित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा नाडियाड वाला ग्रेडिसन इंटर्टेंडमेंट के तहत निर्मित और फोक्स इस्टार इस्टिडियो द्वारा वित्रित की गई यह बागी 2016 और बागी 2 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स हैं बागी 3 में टाइगर्स रॉफ रितेश देखमुक और सर्दा कपूर हैं यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक हैं वही मैं आपको बता दूँ कि सर्दा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेस्ट की भूमिका निभा रही हैं सबसे फिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लीडोल में आपको दिखेंगे रितेश देश्मुक टैगर्श्रोफ और शर्दा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वो 6 मार्ट 2020 को यह रिलीज की गई थी सभी सिनेमा गरों में औ और उसमें काफी अच्छा खासा क्लेक्शन हुई थी वह मैं आपको बता दूँ कि यह फिल्म की परवख फोटोग्रापी 19 सितंबर सॉरी 12 सितंबर 2019 को मुंबगे में शुरू ही थी और वही 6 मार्ट 2020 को सभी सिर्णा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत थी कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूँ आप सिक जिन नई और इंस्पारिंग इंडेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए कर दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूडियूब चैनल की और एक नई इंडेटेनिंग और रीविई की वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस मुवी के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बागित्री जी हां अगर आप भी टाइगर आपको आपको कि मुवी के लागत काष के थी हैं और इस मुवी में किस प्रकार से आप को किन किरदारों को दिखायا क्या है इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को पूरा कंप्लेट जरूर देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब और वस्य कर लें आपको मिल सके और आप जीवन में कुछ बहत्रन और कुछ नयाग कर सके तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको पता दें कि इस मूवी में आपको जो दिखने वाला है वह बहत्रन सीजो को देखने को मिलेगा बागित्री यह एहमद खान द्वारा निर्देसित और एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साजीद नाडियाड वाला द्वारा 2018 का अध्यात में एक स्विकल्स है बागित्री में टाइगर्स रॉफ रितेस देखमुक और सरदा कपूर है यह 2012 की तमिल फिल्म वेटाई की अधिकारिक रिमेक है वह मैं आपको बता दूँ कि सरदा कपूर फिल्म में एक एर होस्टेस्ट की भूमी का निभा रही है सबसे पिल्म में आपको बता दूँ कि इसमें तीन लिडॉर्डोल में आपको दिखेंगे रितेस देखमुक टैगर्स रोफ और सरदा कपूर फिल्म की जो आपको बता दे कि इसमें जो है आपको फिल्म जो है वह शे मार्ट दो हजार 20 को यह रिलीज की गई थी सभी स्टेमा गर इसको सभी स्टेमा गरों में यह रिलीज कर दी गई थी तो दोस्तों यह थी मुवी जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया बहुत कमाल धमाल मुवी है तो आप अगर इस मुवी को देखना चाते हैं तो आप जरूर देख सकते हैं मैं मिलता हूं आप से किसी नई और इं फारिंग इंटेटेनिंग वीडियो में तब तक के लिए